मेरे प्यारे मसी भावेनों सबों को जय मसी की आईए आज के साम में हम लोग सीखेंगे कि प्रवेशो मसी किस तरह से प्रातना किये थे यदि आप लोग भी इस तरह से प्रातना करेंगे जिस परकार प्रवेशु मरने से पहले एक दिन पहले पिता से प्रातना किया था यदि आप लोग भी उस तरह से प्रातना करेंगे तो प्रभू आपकी प्रातना को सुनेगा आपको उत्तर देगा आज बहुत सारे लोग प्रातना करते हैं उनकी प्रात्ना को नहीं सुना जाता क्यों नहीं सुना जाता यदि आज आज आप लोग इस प्रात्ना को सुनेंगे देखेंगे कि आज हम आप लोगों को जिस तरह से बता रहें किस तरह से प्रवेश्व मसिने प्रात्ना केता है यदे आप लोग उस तरह से प्रात्ना करेंगे तो प्रभू आपकी प्रात्ना को सुनेगा और उत्तर भी देगा तो आए हम सब मिल कर निकालते हैं संत लूकस अध्याबास पद संख्याम 49 से पढ़ते हैं वहाँ पे लिखा है तब वह बाहर निकल कर अपने रिती के अनुशार जैतुन के पहाड पर गया और चेले उसके पीशे हो लिए उस जगह पहुँचकर उसने उनसे कहा प्रात्ना करो कि तुम परिक्षा में ना पड़ो प्रभू आपकी रोज रात को प्रात्ना करते थे और एक बार ऐसा हुआ कि जब प्रभेश्व मसी अगले दिन क्रूस पे चवाई जाने वले थे उसी रात प्रभेश्व मसी प्रात्ना करने गया जैतुन पहाड पर और उनके साथ साथ उनके चेली लोग भी गए जब वो गए तो वहाँ पर जाकर उन्होंने चेलों से बोला कि तुम प्रात्ना करो कि प्रिक्षा में ना पड़ो मेरे प्यारे मसी वह गणो आज बहुत सारे लोग प्रात्ना नहीं करते इसे वज़े से उनके जिवन में बीमारियां, दुक, समस्याइं आती है बहुत तोरे की प्रिक्षाईं आती है और प्रवेश्य मसी का वचन आगे कहता है और वा आप उनसे अलग एक धेले पेकने की दूरी पर गया और घुटने टेकर प्रात्ना करने लगा प्रवेश्य मसी उनसे अलग हो गए और प्रात्ना करने लगे प्रवेश्य मसी इस तरह से प्रात्ना करते आप लोग भी इस तरह से प्रात्ना करें हे पुता यदि तू चाहे तो इस कटेरे को मेरे पास से हटा ले तो अभी मेरी नहीं प्रंतु तेरे इक्षा पूरी हो आज बहुत सारे लोग इस गलती को करते कि जाते हैं और परमेशवर की इक्षा को नहीं मांगते वे अपने इक इक्षाओं को मांगते हैं कि परमेशवर हमारी ये इक्षा है हमें घर देदे हमें बंगला देदे हमें गाले देदे हमारे करजे को दूर कर दे हमारे बीमारियों को दूर कर दे लेकिन वो कभी परमेशवर की इक्षाओं को नहीं मांगते ये बात अच्छा है कि अपनी ज प्रवेश्व मसीं बोल रहे थे कि प्रभू यदि हो सकते इस डुख को हटआ ले मेरे उपर से लेकिन प्रवेश्व मसी ने बोला मेरे नहिबल की तेरी इक्सा पूरी हो प्रवेश्व प्रमेश्वर की इक्सा को मांग रहे थे उसी प्रकार आज हम लोगों को प्रमेश्वर की इक्साओं को मांगना है उसके बाद अपने इक्साओं को रखना है तो प्रमेश्वर आपकी तीन बार इंकार किया उसलीद मैरे प्रिक्षा में ना पड़ जाए विम प्राहतना करते हुए प्रभू के साथ बने रहें उनकी उपश्थिति में जाते है फस्रस्टिंग प्राहतना करते है थो प्रमिशा आपको अग्वाइधी देगा Holy Spirit के द्वारा आपकी अगवाई करेगा और आपकी रक्षा करेगा आपकी प्रातना को भी सुना जाएगा इसलिए मेरे प्यारी मसीव हैवनो आप लोग सबसे पहले परमेशर की इक्साओं को माँगे उनकी जरूरतों को माँगे इसलिए मेरे प्यारे मसीव वेवनो आप लोग इसी रिते से प्रात्ना करें हम उम्मेद करते हैं कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा यदि पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब करिए सबो को जय मसे की